दोस्तों नमस्कार दोस्तों मैं हूं कनाब देख रहे हैं ए जी महत थक दोस्तों एगरीमेंट जब हम लुग बना लेते हैं एगरीमेंट बनने के प्रॉलेम होता है तो हमें क्या करना चाहिए किस तरीके से हम उसको निवारान कर पाएंगे इसके बारे में आज हम लोग चाचा करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यों ले क्योंकि दोस्तों एग्रिमेंट एक बहुत ही काफी बड़ा महतवपन चीज़े होता है जब भी हम पैसा है नंके बेटे लोग के हां सेजै तो वह पैसा हमें आगे जलाएं ठीक है और उसके पिताजी के राम पर जमिन था और उसका फिताजी खतम हो गिया तो क्या वह क्या होओ पैसा हमें मिलेगा या फिर नहीं मिल पाएगा है यह सारी चीज के बारे में आज हम लोग इस वीडियो के माद़ हमसे चाचा करने वाले हैं आज का वीडियो काफी बड़ा महत्तोफपुन चीज़े होने वाला है तो आप लोग इस दिश्यों को ध्यान से देखें समझें चले इग्रिमेंट होता है जो जिसे कि हम लोग 50 रुपे की स्टांप या 100 रुपे की स्टांप से हम लोग नौर्मल एग्रिमेंट बनवाते हैं और उसका बैली होता है गयारब मेने हीडियो का मेंने में में और दूसरा होता है एक शोको साल के बनता है या फिर जा से अधिक हैं तो वह खरिशा होता है क्शा पैसा है क्का और यहां पर कुछ रेजिस्ट्र में जो करने हैं कर में लगते हैं तो वह लग मेंटर है लेकिन तो मैं लोग बता दो कि हम ज्यादतर क्या करते हैं कि यह ज्यादतर लोग आप स्टम्प से हम लोग भी उसका समफ होने रहा है तो आप क्या कि запास्ट और हो सकता है तो ऐसे हैं मामल में अगर उसका timing अगर वो समाप्त होने वाला है तो आप एक बार शेंटा के पास जाएं और बिक्रेता को बोलने की हमें जो है रेजिस्ट्री कराना है जमीनका जो हमने agreement बनवाए थे आपके साथ तो उस agreement को हम लोग को register करवाना है, तो उन लोग क्या बोलते हैं, अगर उन लोग सक्ष्यम नहीं है, उनकी बीमार हैं या कुछ बैक्स वहीं है, कोई problem है या बाहर है, तो ऐसे मामल में उस agreement को थोड़ा सा और stay कर सकते हैं, तीन मेने चार मेने लिए और आगे बढ़ा सकते है एक और agreement बना कर जो है उसका वहलिद जो है आगे बढ़ा सकते हैं और आपको जो है वहाँ पे टैमिंग मिल जाता है हो सकता है जो आपके पास भी पैसा कि व्यवस्था ना हो तो उस जगे पर भी आप जो है ऐसे कर सकते हैं खरीदने वाले ब्यक्ति को ठीक है तो इस तरह की स जमीन को बेचना था तो आपको क्या करना होगा वह समय आपका जो एडवान दिया हो पैसा वह समय डूब सकता है ठीक है तो इस तरह की प्रॉल्लेम भी आता है और बेचने वाला ब्यक्ति अगर मना करेता है कि मैं आप जमीन आप नहीं दोंगा बूलता है तो उस जगे पर बहूस होते हैं तो ऐसे मीन में अगर वह मना कर देता है कि जमीन नहीं देता है नहीं बचूंगा बोलेगा तो वह समय आप क्या करेंग great तो यह को मुकृत्मा कराईंगे ठीक है सीविल घ्ट्र में जाकर मुकृत्माद दच कराएंगो तो वहां पे एक कर्ट में जो है आपको ज्यादा चांसे मिलेगा कि वो जमीन वो क्यों बेच नहीं रहा है ठीक है आप उस समय क्या बोलेंगे कि जब हम ने इस जमीन का सौधा किया उस समय मैंने मेरे पास पैसा नहीं था मैंने को रिष्टिदारों से लेकर या फिर गिरिवी लेकर जो है मैंने इस जमीन को बुक कराया एडवांक पैसा दिया इनको और अब यह ब्यक्ति हमें मना कर रहा है तो यह स्टेब को अगर जब आप कोट में करेंगे ठोस सबुत अगर देते हैं तो उस समय क्या होगा कि आपके पक्षप में आपको मिल सकता है आपके कोट जो है आपके पक्षप में सुना पैसा नहीं होता है तो ऐसी मालल नहीं करने के पार है क्या करना क्या कि नहीं करना सै अगर नहीं दे ना चाहता है यह से जमिन आप पैसा दिये थे उसका डवल पैसा जो आपको रिटर्न दे सकता है इस तरीके से मुकदमा में अगर मना कर देता है बिच्टे के लिए तब तो इस तरीके से आप निपारण कर सकते हैं कि आपका समाप्फ हो जाने के बाद भी आप उसको किस तरीक से लेंगे तो कहने के मतलब यहीं है कि आप सीविल कोर्ट में कर सकते हैं और वहां से आप कोपिल के माधम से वहां पर जो भी जूँज्मेंच जो भी डिसीजन देगा उसके आधार पर आपको काम लेना है हो सकता है जिसका ठोस समुद रहता है उन्हीं को जह जमीन वहां पर मिलता है तो इस तरीके से होता है और आपको जहां मजबूती दिखाना है कि आपको मजबूती बनना है कि आपको जैसे मैंने आप लोग को बता है कि आपने कहीं से लोन लेकर आपने जमीन खरिदे या प्रवाइब्यक्ति आप मना कर रहा है तो ऐसी मामल में आपके पक्षम में उन जमीन हो सकता है चले तो आज के वीडियो आपको कैसा लागा जोर को बताइगा साथ में चैनल में नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें रखने तक आने उन टायमें आपको जमीन से वीडियो के साथ तब तक लिए आप से भी खुमरा तह दिल से नमस्कार